आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया है, संक्रमण तत्वों के कितनी श्रेणी है? ठीक है, संक्रमण तत्व क्या होते हैं, पहले इनकी बात कर लें। आपने डी ब्लॉक तत्व सुना होगा आवर्त सारणी में, उनको ही हम क्या कहते हैं, संक्रमण तत्व कहते हैं। संक्रमण इसलिए कहते हैं क्योंकि इनके ऊर्जाओं के बीच में काफ़ी अंतर होता है और इनके ऑर्बिटल जो होते हैं डी ऑर्बिटल आंशिक रूप से भरे हुए होते हैं, जिस वजह से हम इन्हें क्या कह सकते हैं, संक्रमण तत्व कह सकते हैं। ठीक है, या डी ऑर्बिटल तत्व। अब इनकी श्रेणियों की बात की गई है तो अगर आवर्त सारणी के दीर्घ आवर्तों में चार पाँच छः जो ब्लॉक होते हैं डी ब्लॉक तत्व, उनकी तीन श्रेणियां होती हैं, three D, four D, five D. ये तीन श्रेणियां जो होती हैं हमारी संक्रमण तत्व की प्रथम, द्वितीय और तृतीय श्रेणी कहलाती हैं। ठीक है, मैं आपको लिख देती हूँ यहाँ पर, आपको जैसे समझ में आ जाए। आवर्त आवर्त चार, ठीक है, आवर्त चार जो होती है वो थ्री डी श्रेणी होती है। ठीक, और ऐसे ही है आवर्त पाँच, ये द्वितीय संक्रमण श्रेणी होती है जिसे हम क्या कहते हैं, फोर डी श्रेणी। ठीक, और लास्ट होता है आवर्त छः, जिसे हम तृतीय संक्रमण श्रेणी कहते हैं और इसे लिखते किस नाम से, फाइव डी श्रेणी। ठीक, फाइव डी श्रेणी। अब इनमें जो तत्व उपस्थित होते हैं मैं आपको बता देती हूँ, परमाणु क्रमांक 21 से 30 तक के तत्व इसमें उपस्थित होते हैं थ्री डी श्रेणी में। फोर डी श्रेणी में परमाणु क्रमांक उनतालीस से, ये जेड होता है हमारा परमाणु क्रमांक, ठीक है, परमाणु क्रमांक उनतालीस से अड़तालीस तक के। और आवर्त छः में मतलब फाइव डी श्रेणी में परमाणु क्रमांक सत्तावन से बहत्तर तक के, ठीक है, या बहत्तर क्या अस्सी भी कह सकते हैं इसे हम, ठीक है, अस्सी पारे तक के, ठीक है, सत्तावन से अस्सी तक के तत्व होते हैं। सत्तावन से बहत्तर तक के होते हैं, फिर बहत्तर से फिर अस्सी हो जाते हैं। ठीक है, तो हम अगर इसे एक करके लिखें सत्तावन से अस्सी तक के तत्व, तो संक्रमण तत्वों की कितनी श्रेणी होती हैं? संक्रमण तत्वों की तीन श्रेणियां होती हैं जो कि आवर्त चार पाँच छः में उपस्थित होती हैं, जिनका नाम है थ्री डी श्रेणी, फोर डी श्रेणी, फाइव डी श्रेणी। तो अगर आंसर में देखें तो ये हमारा आंसर होगा, ठीक है, शॉर्ट आंसर। बट इसके अंदर जो परमाणु उपस्थित होते हैं वो ये हैं परमाणु क्रमांक इक्कीस से तीस, उनतालीस से अड़तालीस, सत्तावन से अस्सी। आशा करती हूँ ये आंसर आपको समझ में आ गया होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।